दिल्ली में भी लोकसभा चुनाओ का बिगो लब बच चुका है और आज उत्तर पूर्वी सीट से बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी मनोश तिवारी जो है वो नामांकन के लिए निकल गए हैं घर से तो देखे किस तरीके के दिन चरिया रहती है कि breakfast भी जो है वो रास्ते में ही चलते हो रहा है मनोश जी अब तो तीसरी बार आप जो जिस जगह जा रहे हैं आज nomination भरने के लिए ये बताईए कि तीसरी बार में आप थोड़ा confident नजर आ रहे हैं कि दो बार आप यहीं से जीत कर आए हैं या आपको लगता है कि इस बार इस तरीके का एक प्रतितुन्दी सामने है कि मामला रुमान्चक भी हो सकता है नहीं हम तो अपने कारियों की बदावलत इश्वर की कृपा जगदंबा माविन देवासनी क्या शिरवाद और लोगों से जो बिवहार है उसकी आधार पे एक बार फिर से हम पार्टी ने हमको मोगा दिया है आज जा रहा हूं ना मंकन करने और हमें पूरा विश्वास है कि दोनों बार से ज़्यादा अंतर से हम लोग इस बार मोदी जी के लिए जीतेंगे इससे पहले कि आप पहला कौर लें मैं आप किस तरह आज के खास दिन पर भगवान को याद करेंगी मैं सबसे पहले तो जगदंबा की अराधना करता हूँ तो हमारे घर के अंदर मामिन देवासनी की एक बड़ी सुन्दर प्रतिमूर्थी विराजित है और मेरा जीवन ही मामिन देवासनी के चरणों से शुरू हुआ मामुन्देश्वरी, मामिन देवासनी, शीतला चोकिया, जौनपुर और देरे देरे पुरे देश के सभी सक्टी अस्थलों के पास गया तो आज भी मैं पुजा करके निकला तो विडियो भी रिलीज कर देंगे लेकिन हरनумांजी तो सदैव है, क्योंकि हरनумांजी तो मा के जढ़े पे हैं, तो चलते-चलते निकल गया लगी जय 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 बजरंग बली, जो भी आया तेरे चरण में सब की विपदा सदा टली, जय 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 बजरंग बली, जब हम पहला कौर चलिए, और जब हम दिल्ली के बात करते हैं, जय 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 सब के जय जय बजरंग बली, जब करते हैं, हमें बताने के लिए अपना कारी भी है, हमें बताने के लिए पहली बार सेंट्रल स्कूल है हमें बताने के लिए पहली बार एलिवेश टेशन है हमें बताने के लिए पहली बार देश का सबसे लंबा एलिवेटेड रोड है हमें बताने के लिए ट्रैफिक जामों से की गई जो मुक्ती है जा हम सास्त्री पार्क का चौराहा हो, खजुरी हो, करावन लगर हो, सिग्निचर ब्रिज है, हमारे पास मेट्रो का ट्रिपर लेकर है, लेकिन इसके साथ साथ यह हुआ किसके कारण वो नर्दर मोदी जी का नाम दे, क्योंकि हम इतनी जो भी अभी तक कर साके हैं दस साल में, वो हमारे चेतर के लोग जब जो हमारे चेतर का दर्वाजा है, चार-पांच तरफ से, उस सब को हमने दुरुस्त किया है, अब अगले बार इश्वर का नाम लेके अंदर खुसना है, गलियों में जाना है, लेकिन कुछ चुनोतियां भी आती है, जैसे मानले किसी को भुजर्गों का पेंसन बंद है, तो पहले आपको पूछते हैं, मगर हमको समझाते हैं, कि सरी यह जो कार्य है, वो राज्य सरका का काम है, कोई dispensary कहता है, मेरे पास नहीं है, अभी भी, तो वो आपको भी, हम सब को समझाते हैं, कि हेल्थ हो, education हो, और उसमें हम लोग जितना धक्का दे करके कर सकते थे, अपने समन्वे बना के कर सकते थे, किया है, बाकि लोग को समझाते हैं, लोग समझते भी है, आप जिस सीट से लड़ रहे हैं, यहाँ पर आपने दिल्ली की पूरू मुख्यो मंत्री शीला दिक्षित को भी हराया है, और हमने देखा का कि किस तरीके से चुनाओ जीतने के बाद आप उनके घर भी गए थे, आपने अपना gratitude भी उनको दिखाया था, आप दूसरी नारी शक् आपको लगता है, आप लोगों के लिए भारी पड़ सकती है, क्योंकि सुनिता केजरिवाल की कैंपेइन करने से सिंपेथी बहुत होगी? जरावी सिंपेथी नहीं है, देखिए सिंपेथी तब होती है जब आपकी इमेज अच्छी हो, जब आप दिली को पानी के लिए तरपा रहे हैं, साफ पानी के लिए तरपा रहे हैं, और तूटी गलियों से, पानी के जल जमाव से, मतलब ये मेन रोड छोड़ दीजिए, द्वारका एक्स्प्रेस, प्रग्ति मैदान का टनल, 709 बी का एलेवेटेड रोड, दौला खुआ, ये इनिज 24, ये सब छोड़ दीजिए, जो मेन मेन सडकें हैं, तो आपको दिल्ली के प्रतियक सेक्टर में आपको बहुत तकलीफ होगी, और सबसे बड़ी जो बात है न, कि गली-गली में माताओं की, पिताओं के, माताओं के, जो शराब वाली हाय लगी है न, जो शराब पिलाने के लिए उन्होंने कोसिस किया, तो साहनुभूती नाम की कोई चीजी नहीं, बल्कि और गुस्सा आएगा उनको देखके, कि बताओ, आप जब उनके साथ थे, तब आपको नहीं मना करना था कि मंदर के सामने, मस्जिद के सामने, गुर्दवारे के सामने, शराब की दुकानी स्कूल के सामने मत खोलो। तो यह आप कह रहे हैं कि सुनिता केजरिवाल की तो कोई सिंपती नहीं है, लेकिन जो आपके, इंडिया गेट की भी तस्यूर देखे हैं, इंडिया गेट भी क्रॉस कर रहे हैं यहाँ और यहाँ आप मनोजी को सल्यूट करते वे भी देख रहे हैं, जहां वो सुभाष च तो आपको क्या लगा कि चलिए आप चुनाओ में मज़ा आएगा, या आपको लगा कि जो पांच लाख वोटों की आप बात कर रहे थे, उसका मार्जिन बढ़ेगा, घटेगा क्या, लेकिन बेरा मानना है कि दिल्ली टुकडे टुकडे गैन का विचार, उपर से कम्यूनि नहीं कर सकता, इसलिए कॉंग्रेस ने जो कनहिया कुमार पे भरोसा दिखाया है, तो इसमें कॉंग्रेस की पुरी मानसिक्ता दिख गई है, इसलिए हम क्या बोलें, उनके अंदर ही पार्टी में जो हो रहा है, आप वो देख लिजिए, तो मेरे हिसाब से हमारे लिए ये क कॉंग्रेस के लिए चुनोती है, आज दो और उनके बड़े जो कॉंग्रेस के नेता थे, उन्होंने रिजाइन दे दिया, तो ये बाहरी वाला फाक्टर जो है, वो कह रहे हैं कि भई, अपने ही कारेकर्ताओं का जवाब देते नहीं बन रहा है, वो कह रहे हैं कि आपने बाहर से लाके कैंडिडेट खड़े कर दिये, वो चाहे कनहिया की बात हो, उधित राज के लिए भी यही बाते सामने आ रही है, आपको लगता बाहरी होना करते हैं, देखिए, सबसे बड़ा फैक्टर है कि उनका देश के परती जहर उगलना, सेना के परती अपमान जनक्त पड़ियां करना, लड़कियों से अभद्रता करना, जेडियू में जो इन लोगों ने किया है, वो सबसे बड़ा जो परिछे है न, वो इनको तो जो हार्म करेगा करेगा ही, कॉंग्रेस को और आमादी पार्टी को भी हार्म करेगा, आपने कहा सुनिता जी आएंगी, तो स सुनिता जी से भी पूछा जाएगा, कि आप आपके उपर तो पहले ही पुन्नुस से पैसे लेने कारोप लग चुका है, आतंकवादियों से पैसे ले करके, जब आपके पती अर्विंद के जरिवाल जी लड़ते थे, तब आप ने तुनको मना नहीं किया, और अब आप ट जबाब देगी. कुछ बोलते हैं और यूट्यूब पर चाज आते हैं, और आज मनुष्टिवारी के समर्थन में इनके साथ आप जा रहे हैं, किस तरीके से इनको विश्च करेंगे और क्या सोच रहे हैं? सबसे पहले तो भारतिय जंतरपाटी और NDA गटबंदन जो है, वो 400 पार जा रही है, और दूसरी बात मनुष्टिवारी विया के बारे में मैं कहा देना चाता हूँ, 14,600 रुपय का इनको ने काम किया है, और इनके छेतर में जितना भी नेशनल हाईवे है, उसको इनको ने ठीक ठाक बनवाया, उसके अलावा जो है, जो कंजेस्टेर एरिया था, जहां पे मेट्रो की सबसे बड़ी समस्या थी, लोगों का डिमांड था कि मेट्रो यहां पे बिना किसी का घर तोड़े हुए, जबकि आम आदवी पार्टी के नेताओं ने इसका विरोध किया था, कि आप मेट्रो निकालेंगे घर तूटेगा, बिना किसी का घर तूटे जो है, इन्होंने मेट्रो बनवाया वहां पे, हाईवे बनवाया, हाईवे जब बनवा रहे उस समय भी बहुत सारे लोगों ने बिरोध किया, और कमाल की बात यह है कि सिगनेचर ब्रीज पे क्रेडिट लेने के लिए अर्विंद केजरिवाल छाती पीट के खड़े हो गए, जबकि 67 करोर रुपया राष्ट पती सासन जब लागू था दिल्ली में, तो मनोज दिवा रिभिया ने वो 66 करोर रुपया पास कराया और सिगनेचर ब्रीज जो है इन्हों ने बनवाया, जो जितने भी सांसद है पूरे भारत में, उसमें ये टॉप 10 सांसद में से एक है, जिनोंने 98% सांसद निधी कोस का पूरा पैसा खर्च किया, 98% सांसद निधी कोस का, और सा आया गया, जो 4.5 लाख भोट से बिहार में हारे थे, उनको भगा दिया गया, यहाँ पे आया है, यहाँ पे संदीप दिक्षित उनको एकसेप्ट नहीं कर रहा है, उनके वजह से जो है, अर्विंदर सी लबली जो परदेश अद्यक्स थे, एंड टाइम पे इस्तिपा दे आज कॉंग्रेस के दो नेता इस्तिपादी हैं, और क्ॉंग्रेस का कोई भी करें, करता कनिया कुमार को accept नहीं कर रहा है, और दिली की राष्टवादी जनता भी कनिया कुमार को accept नहीं कर रही, यहाँ तक यह बत मैं कह देना चाहता हूँ, जो मुस्लिम भोटर्स हैं, इन साज़े चार से पाचलाग भोट से भी जादा भोट से जो है कणिया कुमार को हराएंगे और अब कणिया कुमार जो है ना पहले तो भिहार उनके लोग हो, वो सब तो मनुच टिवारी भीया के साथ है। जनता उनके साथ है और जितने भी बड़े बजर्ग हैं उत्तरपुर्वी दिल्ली के सब ने उनके लिए आशिरवाद भेजा है। देखे, कनहिया तो हर युग में थे, लेकिन सबको द्वापर के ही कनहिया अच्छे लगते हैं, लेकिन ये कल्यूगी कनहिया है जो सामने खड़े हैं मनोज भीया के। ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे, मनोज भीया को जो लोग परसनली जानते हैं वो इन्हें बहुत प्यार करते हैं और ये समझते हैं कि गरीट के दुख को देखकर ये रो देते हैं, जो इनसान इतना इमोशनल हो। दुनिया मेशा नेता को नेता ही समझती है, कभी उसके दिल को नहीं समझती, तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से भया अपने शेत्र को और शेत्र के लोगों को संभालते हैं, एक पिता जैसे अपने बच्चों को संभालता है, एक मा जैसे अपने बच्चों के लिए emotional होती है, वैसे ही है घर के आगे कोई कोई सिरिंज लगाकर कोई हाथ में कोई मरीज खड़ा है कोई जुर्टमंद खड़ा है हर कोई इनके घर के आगे खड़ा मिलता है क्यों? क्योंकि उन्हें आस है कि हमारा सांसद हमारा भाई है बड़ा भाई है तो एक यही इनकी सफलता का राज भी है, कि हर किसी को साथ लेकर चलते हैं, और जो सामने कनया कुमार है, मैं तो यही कहता हूँ कि जब टुकडे टुकडे भारत के करने की बात कोई कनया करता है, तो हमारे जैसे कनया मित्तल को भी फिर साथ खड़ा होना पड़ता है रास्ट करने जा रहे हैं और ये कुछ और ही बात करते हैं, इंट्रिव्य को अंठ करने से पहले आप अगर कुछ सुना दें क्योंकि आप महौल भी बन जाएगा और सबकी एनरजी भी आजाएगी, जो राम को लाएं है, हम उनको लाएंगे, भारत में फिर से कि मोदी जी आये थे मोदी ही आएंगे मनोज जी आये से मनोज जी आएंगे दिल्ली में फिर से हम भगवा लेह राएंगे भारत में फिर से हम भगवाले हराएंगे जिसको लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं कैमरा बसंद जय के साथ फियांखा कानपान उजट इन इंडिया दिली